गुड मॉर्निंग एवरीवन दोस्तों, जनरल एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट जो जीएडी डिपार्टमेंट है सिविल सेक्रेटरी श्रीनगर से, वहाँ पे ऑर्डर निकला है। आप सभी को पता है कि जीएडी डिपार्टमेंट एक ऐसा डिपार्टमेंट है जो ड्यूटी ऑफ जे एंड के के लिए जो कोई भी सर्विस है उसके लिए रूल बनाता है। तो आज हम उसी पे बात करेंगे कि जीएडी की तरफ से न्यू रूल सर्विस के लिए निकला है, आज हम उसी पे बात करते हैं। तो दोस्तों, जीएडी सिविल सेक्रेटरी श्रीनगर जो ट्वेंटी फोर्थ ऑफ मई का नोटिफिकेशन उन्होंने निकाला है। तो दोस्तों, जैसा कि आप सारे जानते हैं कि jkssb की तरफ से जो भी पोस्ट निकली निकली थी, निकल भी रही हैं, जिसमें अभी अभी करंटली जिसकी लास्ट डेट थी तो notification number zero two of two thousand twenty one, उसमें भी बहुत सारी पोस्टें थी स्टेनोग्राफर के लिए, फिर उसके बाद जूनियर असिस्टेंट की। तो जूनियर स्केल स्टेनोग्राफर और जो स्टेनोग्राफर के लिए एलिजिबिलिटी थी, जिसमें उन्होंने जीएडी की तरफ से jkssb की कोई भी जो पोस्ट थी जूनियर असिस्टेंट और जूनियर स्केल स्टेनोग्राफर की, जिसमें जो पहले भी फॉर्म लगे थे नोटिफिकेशन नंबर थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन, और उसके बाद जो न्यू नोटिफिकेशन 2021 की दो नोटिफिकेशन थी, उसमें भी पोस्टें थी जूनियर स्केल स्टेनोग्राफर के लिए और जूनियर असिस्टेंट के लिए। तो उसमें जो एलिजिबिलिटी रखी होती थी, तो हर एक एलिजिबिलिटी हर एक पोस्ट के लिए जो junior scale stenographer junior assistant के लिए मिनिमम सिक्स मंथ का कंप्यूटर एप्लीकेशन में उन्होंने सर्टिफिकेट मांगा होता था। तो अब जे जीएडी की तरफ से कल ही ये नोटिफिकेशन निकला है जिसमें उन्होंने सर्विस के रूल को थोड़ा चेंज किया है और उन्होंने ये लिखा हुआ है in all the subordinate service recruitment rule governing different service. उन्होंने बोला है जितनी भी सबॉर्डिनेट सर्विस, वैसे तो ये सबॉर्डिनेट ही होती है क्योंकि जूनियर असिस्टेंट के बाद senior assistant, head assistant, SO की पोस्ट होती है, तो पहले जो है इसमें जूनियर असिस्टेंट ही आते हैं जो असिस्ट करता है, ठीक है, जूनियर होता है, ये जूनियर ग्रेड में आता है। In all subordinate service recruitment rule governing different service post under the government, जो क्वालिफिकेशन है सिक्स मंथ सर्टिफिकेट कोर्स जो कंप्यूटर एप्लीकेशन की रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट से जो होता था, जो पहले प्रेस्क्राइब होता था किसी भी पोस्ट के लिए, जूनियर असिस्टेंट के लिए, जूनियर स्टेनोग्राफर के लिए, तो उसके लिए उन्होंने उसको ओमिट कर दिया, उसको मतलब कि उसको बाहर निकाल दिया, मतलब उस पोस्ट के लिए अब इसकी ज़रूरत नहीं है, ठीक है, इसको उन्होंने चेंज किया है। ऑल द डिपार्टमेंट और अकॉर्डिंगली जितने भी डिपार्टमेंट है अकॉर्डिंगली ये जो अमेंडमेंट हुए हैं रूल इसी को फॉलो करेगी। तो ये कल ही जे लेफ्टिनेंट गवर्नर की तरफ से ये निकला है, in exercise of the power confirm by proviso to article 309 of constitution of India, the lieutenant governor of union territory of Jammu and Kashmir is pleased, उन्होंने ये डायरेक्ट किया है कि by order of the government of Jammu and Kashmir में ये आर्डर उन्होंने उनके द्वारा निकला है कि कोई भी पोस्ट जो है आगे गेस करो कि अब मेरे ख्याल से तो ये ज़्यादा जे लागू उसी पे रहेगा जो आने वाली पोस्टें होंगी या आने वाली कोई भी एडवर्टाइजमेंट निकलती है। वैसे तो जो पिछली वाली है उसमें अकॉर्डिंगली जो पिछला उन्होंने बताया हुआ है जिसमें सिक्स मंथ की रिक्वायरमेंट होती थी वो सिक्स मंथ तो कंपलसरी है आई थिंक. लेकिन जो आने वाली जो भी होंगी, क्योंकि अभी तो लास्ट डेट जो है नोटिफिकेशन नंबर सेकंड उसकी भी लास्ट डेट हो गई, उसके फॉर्म फिल हो गए, जो जिनके फॉर्म फिल हो गए हैं पहले जितने भी एडवर्टाइजमेंट के फॉर्म फिल हो गए हैं, ठीक है, उनके लिए तो एज यूजुअल जैसे जो पहले उन्होंने मांगा हुआ था, रिक्वायरमेंट थी सिक्स मंथ कंप्यूटर एप्लीकेशन वही रहेगा। आई थिंक कि इसका जो काम है कि ये कब किसके लिए लागू रहेगा, जी आने वाली कोई भी पोस्ट है उन पर लागू रहेगा। तो दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। और जो पहली बार मेरे चैनल पे विजिट कर रहा है मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो, नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे रख दो नई नई अपडेट के लिए। Thank you guys.